ओस्ट हो दो सबस्ट आपके लिए जो चीज लेकर आए उनके लिए एक वर्दान है दोस्तो आज मैं बात करने वारी हूं अमरूद की पत्तियों के बारे में दोस्तो अमरूद की पत्तियां बहुत ही शक्तिशाली हैं बहुत ही जाला बढ़ियां हैं आपके बालों के लिए दोस्तो इसमें विटमिन B और विटमिन C होता है साथ ही साथ यहें आपकी सकाल्प को अच्छा बनाती है जिसके कारण आपके हेर लोस की जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाती है इसमें अंटी फंगर गुन भी भाये जाते हैं जो के आपकी सकाल्प को खुजली आदि की समस्या से भी बच्चाती है तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं हमने कैसी इस रेमिडी को बनाना है दोस्तो सबसे बहले आपको simply 10 पत्ते मुरूद के लेने हैं आपको पानी में इन्हे अच्छी तरह से उबाल लेना है इसके बाद जब पानी आधा रह जाए तब इस पानी को बालों की जड़ों में चितरा से लगाए कुछ घंटों तक बालों को सधारन पानी से आपने नहीं वाश करना है इसके बाद आप सधारन पानी से बालों को धो सकते हैं अगर आप ये परकिरिया रात को करते हैं अगर रात में आप अम्रूद के पत्तों का जो पानी है वो अपने बालों में लगाते हैं और सो जाते हैं सुबह उठकर नॉमल वाटर से अपना सिर वाश करते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही जादा बढ़िया होगा ऐसा करने से दोस्तों आपको उसी दिन इसका जो रिजल्ट है पता लगेगा इससे आपके बालों में खुझली भी नहीं होगी और अगर आपके बालों में ज़्यादा डेंडर फैर वो भी ठीक हो जाएगा और बालों की जढ़ने की समस्या तो डैफिनेटली खतम हो जाएग तो दोस्तों एक बार यह ज़रूर ट्राय करके देखें बहुत इससे इसमें आपको ज़्यादा इंडिग्रीडेंस की जूर्त नहीं है सिर्फ पत्ते चाहिए आपको पत्तों को गर्म करके उबालना है और उनका पानी जवाधा रह जाए वही आपने यूज करना है आपको गुट्बाई ते हाली